खुल जा सिम सिम। कहानियों के खजाने से निकली आज की कहानी का नाम है रसोई का सामान कहाँ जाएगा। चलिए कहानी शुरू करते हैं। आरव, क्या तुम रसोई का सामान रखने में मेरी मदद करोगे? चीनी को चीनी के मर्तबान में रखना होगा। मिल गया। लेकिन मर्तबान में तो पहले से ही थोड़ी चीनी है। अम्मा, मुझे एक बड़ा मर्तबान चाहिए। यह बिल्कुल ठीक है। ना तो बहुत छोटा, ना ही बहुत बड़ा, आरव ने कहा। आरव थैले से चावल और राजमा के दो पैकेट निकालता है। राजमा चावल उसका पसंदीदा है। अम्मा उसे दो मर्तबान देती है। एक मर्तबान दूसरे मर्तबान से बड़ा है। चावल का पैकेट राजमा के पैकेट से भारी है। वह चावल को बड़े मर्तबान में और राजमा को छोटे मर्तबान में डालता है। आरव थैले में देखता है कि और क्या बचा है। उसमें है उसके पसंदीदा बिस्कुट का एक पैकेट। आरव, तुम इस कांच के मर्तबान में बिस्कुट रख सकते हो। आरव ने मर्तबान को पूरा भर दिया, लेकिन अभी भी दो बिस्कुट बचे थे। अम्मा, मुझे पता है ये आखिरी दो बिस्कुट कहाँ रखने हैं।